आई आप प्रफिसे स्वाजद है मेरा नाम है डॉक्टर दीपर क्रेकर में बंदोविकार सेट्स रोग सन्मोहन तथा वेस्तरमी तग्यों महाराष्टे में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ एक दिमारी बच्चों में दिखाई रहती है अपोजिशनल डिफाइंड डिसॉडर उसके बारे में मैं आपसे आज पाचित करने मारा हूँ कोई बच्चे में छे मेने तक यह लक्षेन डिखाई दिये मैं जब भी बोलने वाला हूँ छे मेने तक तो मोदे उस ओपोजिशनल डिफाइंड डिसॉडर है तो यह बच्चा नकरात्मक रहता है अवग्या करी रहता है और विरोधी बरताव कर दे रहता है नकरात्मक इस क्यों वैशा तो ऐसा क्यों क्यों था यह पने करूँआ इसा बहुत अर्ग्यमेन गरेगा। जो बढ़ों भता है घरके उसको उल्टा करेंगा। जान गूश को वड़ों को गुस्टा दिडा आज को मालू को बटन दबाने का है तो जान गूश को कुछ दिक उल्टा कर और उनके उपर उंग्या उनाएंगा। थोड़ा सा उसको विरोध किया, थोड़ा भी अपोजिशन किया, तो बहुत जाला गुस्ता करके कुछ तोड़ो फुरू भी कर सकता है। तो उसको जरा भी विरोध नहीं किलना। उसके मन जैसे को रहा होना जरू ही। यह बच्चा ह हरदम चिड़ा हुआ रहा है। हरदम चिड़ा हुआ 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 करने क्या यह बना कहां से अब इसका कारण जो है इसा हो सकता है कि उसके माँबाप में से कोई ना कोई dominating nature का है बहुत ज़्या dominating nature मतलब दबाव डालने वाला pressure डालने वाला और बहुत प्रेशन डालके ऐसे authoritative figure है पिताजी और बहुत गुस्ते वाले है ऐसा उसकी पिताजी का या उसके बाप का सभा होंगा और वहां से दिरे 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 डेवलफ हो जाता है या फिर कोई role model है उसके घर में कि जो role model को देख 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 के वह ऐसा हो जाता है पिर और कोई भी वेक्ति हो सकता है उसके डाला लाई या कोई अंकल या कोई भी घर में होने माले वेक्ति कि जो role model है और वहां से वह ऐसा बन जाता है उसको सभावे ऐसा होता है कि अपोजिशन करना उस्सा करना और मैं जासा बोलता हूं ऐसा है क्या बच्चों को आपने जो मांगा वो दिया जो मांगा वो दिया है जो मांगा वो पिल जाता है तो उसको आध investigate what your mindset should अपने हाथ पर जंगा इther उसको गूस तो सर्फ गुस्ते लिए बताया की जुस्सा हो गया करके तु आपा बझे घरते तो उसका जब दो internal hun ओ ले घरता है पूर फ्रॉस्टेशन टॉलरेट नहीं करता है। मांगा तो मिलना चाहिए। और उन्हीं मांगा तो फिर ये ऐसा हो जाता है। एगना मुलन होना या कुछ तभी उल्टा-पुल्टा करना है। तो उसको जैसी आदत से हो जाती हुए। और वह आदत होने से बड़े-बड़ा जब होता है। तो उसकी मांग एदि, उसकी विमानती पूरी नहीं करते हैं, बच्चों की। उफिर वह डिफाइंड बेहेवर करते रहता है। उस रहता है। उसका बेहेवर किया तो मुझसे तो कुछ कम मात्रा में उसको दवाई दे सकते हैं, कि जो दवाई से उसका ब्येवर क्वाइड हो जाया है। उसको methylphenidate, जैसे जो psychostumulant है, या फिर atomoxetine जो है, वह उसको दे सकते ये दवाईयां, कि जिस उतों हैला हो सकता है। बहुत जाला aggressive है, तो उसको थोड़ी दवाईयां शान्त करने के दे सकते हैं। और मेरी जो है, वह माबाप का counseling, family counseling, family therapy, group therapy, वह होना ज़रूरी है, जिसके वज़े से ये बच्चा अच्छा हो सकता है, या घर में शान्ति आ सकती है। discipline जो है, वह discipline होना ज़रूरी है। discipline मामप की नहीं रही, तो बड़ा problem हो जागा। मामप को लगता है कि अपने discipline लगा दिया, अभी कठोर हो गए, तो बच्चा खिर से भाग जाएंगा, बच्चा अभी suicide कर लेगा, या कुछ तो भी गड़बड़ कर लेगा, उससे एक्छे गांदो, जो अपन दे सकते वो करो, और उनकी दिवाधिमान पुनी करते जाते ज तो फैमिली कौशन जोन भी जरूर है, यह विदिया आपका अच्छा लगा तो जरूर शेर करो, सब्स्राइब करो, लाइक करो, थेंक्यू भी मुशन आट